हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम window AC psc connection किस तरह किया जाता है सीखने वाले हैं। आज के वीडियो में हम window AC complete wiring connection सीखने वाले हैं, जिसमें हम सीखने वाले हैं किस तरह विंडो एसी में multi speed fan motor connection किया जाता है, किस तरह compressur connection किया जाता है, किस तरह duel capacitor connection किया जाता है, किस तरह selector switch connection किया जाता है एंड किस तरह thermostat connection किया जाता है। आज के वीडियो में हम window AC complete wiring connection काफ़ी आसान तरह से सीखने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप सीखने की कोशिश करते हैं किस तरह window AC complete wiring connection किया जाएगा। चलिए सबसे पहले fan motor की बात की जाए तो हमारे पास यहाँ multi speed fan motor होने वाली है, जहाँ पर हमें low, mid and high speed हमें यहाँ पर मिलने वाली है। तो इन स्पीड का connection हमें यहाँ पर इस selector switch में करना होगा। नॉर्मली यहाँ पर यदि वायर्स की बात की जाए तो जो ब्लैक वायर होगा वह यहाँ पर नॉर्मली हाई स्पीड के लिए होने वाला है, रेड वायर यहाँ पे मीडियम स्पीड के लिए होने वाला है और नॉर्मली वाइट वायर होता है, बट यहाँ पर हम येलो वायर यूज़ कर रहे हैं। तो ये जो येलो वायर होने वाला है वो लो स्पीड के लिए होने वाला है। आपको मोटर के ऊपर गिवन होगा कौन सी स्पीड का वायर किस कलर का दिया गया है, तो आप मोटर पे पहले चेक कर ले कलर कोड के हिसाब से कौन सा वायर किस स्पीड के लिए होने वाला है। यहाँ पे जो ब्लू वाला वायर होने वाला है वो यहाँ पर कॉमन होने वाला है। ध्यान रखिए यहाँ पर ब्लैक भी आपको दिया गया है, ब्लू भी दिया गया है, तो नॉर्मली ब्लू ही यहाँ पर कॉमन के लिए होने वाला है और एक ग्रे वाला वायर होने वाला जो कि स्टार्टिंग होने वाला है और जो हमारे कैपेसिटर में कनेक्ट होने वाला है। तो यहाँ पर पांच वायर दिए गए। यहाँ पर ब्लैक बेसिकली देखा जाए तो हाई स्पीड, रेड यहाँ पर मीडियम स्पीड और यहाँ पे वाइट होता है, बट येलो यहाँ पे हमने लो स्पीड के लिए यूज़ किया है। ये यहाँ पर ब्लू हमने कॉमन यूज़ किया है और यहाँ पे ग्रे को हमने कैपेसिटर के लिए connection स्टार्टिंग के लिए यूज़ किया है। compressor में हमारे पास तीन वायर होते हैं, रेड, ब्लैक और yellow, that means common start and running. यहाँ पर देखिए रेड यहाँ पर रनिंग होने वाला है, ब्लैक यहाँ पर स्टार्टिंग होने वाला है और यहाँ पे ब्लू देखा जाए तो यहाँ पर कॉमन होने वाला है। और thermostat बेसिकली क्या होता है, टेम्परेचर को सेंस करता है। एक बार जब टेम्परेचर मिनिमम हो जाता है या काफ़ी ज़्यादा कूल हो जाता है तो thermostat यहाँ पे कटअप का कार्य करता है। thermostat एक तरह से टेम्परेचर सेंसर होता है। duel capacitor की बात की जाए तो यहाँ पर आपको तीन टर्मिनल्स गिवन हो गए। नॉर्मली कैपेसिटर में दो टर्मिनल्स होते हैं, बट ये duel capacitor है, that means यहाँ पर fan motor के लिए भी connection जाने वाला है और compressor के लिए भी जाने वाला है, इसलिए यहाँ पर इस तरह से तीन टर्मिनल्स दिए गए हैं। यहाँ पे टर्मिनल्स की बात की जाए तो यहाँ पे कनेक्टर्स दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे चार कनेक्टर्स दिया गया है। नॉर्मली compressor बेसिकली कैपेसिटर के ऊपर दिया गया होता है। कॉमन कौन सा है, आपको compressor में कौन सा कनेक्ट करना है और फैन में कौन सा कनेक्ट करना होता है। नॉर्मली जहां पर सी लिखा हुआ होता है वो कॉमन होता है, एक जगह आपको हर्न लिखा हुआ होगा एच ई आर एन या एच लिखा हुआ होगा तो वो आपका compressor के स्टार्टिंग होने वाला है। और एक जगह आपको फैन दिया गया होगा जो कि आपका फैन का स्टार्टिंग होने वाला है। यदि कनेक्टर्स की बात की जाए तो जो कॉमन होगा वहां पर आपको इस तरह से चार कनेक्टर नजर आने वाले हैं। जो हर्न या compressor के लिए स्टार्टिंग होने वाला है वहां पर आपको तीन कनेक्टर्स नजर आने वाले हैं और जो फैन के लिए कनेक्टर होने वाला है वो आपको यहाँ पे दो कनेक्टर्स नजर आने वाले हैं। तो आप कनेक्टर्स को देखकर भी पहचान सकते हैं। selector switch की बात की जाए तो selector switch में नॉर्मली जो फोर नंबर पॉइंट होता है वो thermostat के लिए होता है। नॉर्मली आपको selector switch के ऊपर भी दिया गया होगा किस टर्मिनल को आपको किस फंक्शन के लिए यूज करना है। नॉर्मली जो फोर नंबर वायर होता है वो thermostat के लिए होता है। वन वन नंबर जो वायर होता है वह हाई स्पीड के लिए होता है जो कि fan motor के लिए होता है। जो थ्री नंबर होता है वो बेसिकली देखा जाए तो मीडियम स्पीड के लिए fan motor होता है। टू नंबर जो वायर होता है वो लो स्पीड के लिए fan motor के लिए होता है। तो आपको दिया गया होगा selector switch पे आप पहले चेक कर ले। इसके अलावा देखा जाए तो जीरो नंबर यहाँ पर कॉमन होता है। चलिए अब स्टेप बाय स्टेप connection किस तरह किया जाएगा हम समझ लेते हैं। देखिए हमारे पास सप्लाई के तीन वायर आते हैं। सबसे पहले हम अर्थिंग का connection समझ लेते हैं। देखिए अर्थिंग हमें fan motor में भी देना होगी और compressor में भी देना होगी। अर्थिंग का मेनली फंक्शन होता है जहां पर भी लीकेज करंट होता है उसे ग्राउंड करने का काम अर्थिंग का होता है ताकि किसी को शॉक नहीं लगे। तो हमें कुछ नहीं करना है, compressor की बॉडी पर अर्थिंग कनेक्ट कर देना है और fan motor की बॉडी पर कनेक्ट कर देना है। काफ़ी सिंपल है। देखिए अर्थिंग का connection हमारा हो चुका है। अब हम neutral के connection की बात कर लेते हैं। देखिए हमें fan motor में जो स्पीड के वायर होने वाले वो neutral कंट्रोल के हिसाब से करना होंगे जो कि selector switch में जाने वाले हैं और thermostat में भी हम neutral control wiring करने वाले हैं। देखिए fan motor में हमें फेज और neutral भी देना होगा और compressor में भी फेज एंड neutral देना होगा। सबसे पहले हम neutral की बात करें तो neutral को हम selector switch के कॉमन में कनेक्ट कर देते हैं जो कि जीरो नंबर वाला होने वाला है। तो देखिए हमने selector switch के जीरो में neutral कनेक्ट कर दिया है, जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया था फोर नंबर thermostat के लिए होने वाला है। तो फोर नंबर से एक वायर हमारा कनेक्टर यहाँ पर कनेक्ट होगा और यह जाएगा thermostat के किसी भी एक टर्मिनल में आप कनेक्ट कर दीजिए। Thermostat नॉर्मली सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। तो देखिए neutral हमारा आ चुका है जीरो में, फोर से होते हुए thermostat में जा चुका है। अब इसे हमें कॉमन में कनेक्ट कर देना है। क्या होगा, जब टेम्परेचर नॉर्मल से कम होगा उस कंडीशन में यह कट अप हो जाएगा, यह टेम्परेचर को सेंस करेगा और इसे ले जाकर compressor के हमें कॉमन में कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं compressor में हमारा कॉमन का connection हो चुका है जो कि हमारा thermostat के हिसाब से आया है। एक बार जब टेम्परेचर मिनिमम से कम हो जाएगा तो उस कंडीशन में thermostat सप्लाई को कट कर देगा, उस कंडीशन में हमारा compressor यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा thermostat का connection हो चुका है और compressor में हमारा अभी neutral आ चुका है जो कि thermostat के साथ आया है और यहाँ पे selector switch के द्वारा आया है।
चलिए सबसे पहले हम compressor का connection complete कर लेते हैं। देखिए यहाँ से हमें फेज सप्लाई मिलने वाली है। फेज सप्लाई को लाकर हमारे duel capacitor में कॉमन टर्मिनल में हमें कनेक्ट कर देना है। तो देखिए फेज को हमने कॉमन टर्मिनल में कैपेसिटर में कनेक्ट कर दिया है, कैपेसिटर में फेज आ चुका है। अब यहीं से कॉमन से एक वायर हमें फैन में कनेक्ट करना होगा और एक वायर हमें बेसिकली compressor में कनेक्ट करना होगा, जो कि रनिंग वाला वायर जाने वाला है। देखिए हमें कैपेसिटर से रनिंग कॉमन से देना है और स्टार्टिंग वाले जो वायर होने वाले हैं वो यहाँ से एच से जो स्टार्टिंग मिलेगा वो compressor में देना है और एफ से फैन से जो स्टार्टिंग मिलेगा वो फैन में देना है। काफ़ी सिंपल है। तो देखिए हमें यहाँ से एक वायर कॉमन से ही एक कनेक्टर कनेक्ट करना है। देखिए कॉमन से ही हमने कनेक्टर कनेक्ट किया है और रनिंग ले जाकर हमें इस compressor में दे देना है। तो compressor में रनिंग यहाँ पर आ चुका है, देख सकते हैं फेज भी आ चुका है, neutral भी आ चुका है। अब हमें यहाँ पे स्टार्टिंग में कैपेसिटर से कनेक्टेड स्टार्टिंग सप्लाई देना होगी। तो देखिए एच या हर्न यहाँ पे दिया गया है, यहाँ से एक वायर हमें कनेक्ट करना है और इसे ले जाकर स्टार्टिंग में कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास compressor में neutral thermostat के जरिए आया है, फेज कैपेसिटर से रनिंग वाला आया है और यहाँ से हर्न से कैपेसिटर से compressor में आ चुका है। तो हमारा यहाँ पर compressor का connection complete होता है। चलिए अब fan motor में स्पीड के वायर को हम पहले selector में कनेक्ट कर लेते हैं, फिर किस तरह fan motor में सप्लाई दी जाएगी हम समझ लेते हैं। देखिए नॉर्मली जो ब्लैक वाला वायर है वह आपका हाई स्पीड का होने वाला है और selector switch में जो वन नंबर वायर होता है वह हाई स्पीड के लिए होता है, जो थ्री नंबर पॉइंट होता है वो मीडियम स्पीड के लिए होता है, जो टू नंबर पॉइंट होता है वह बेसिकली लो स्पीड के लिए होता है। देखिए ब्लैक वायर को आपको लाकर इसे selector switch में वन नंबर में कनेक्ट कर देना है। आप selector switch में पहले चेक कर ले कौन सा हाई है, कौन सा लो है, कौन सा मिड है। देखिए अब हमारे पास जो रेड वाला वायर होने वाला है वो हमारे पास मीडियम स्पीड के लिए होने वाला है। तो यहाँ से हमें वायर को कनेक्ट करना है और उसे selector switch के थ्री नंबर में कनेक्ट कर देना है। अब हमारे पास यहाँ नॉर्मली वाइट होता है, बट यहाँ से येलो वायर हमें लो स्पीड का लेना है और लो स्पीड को लाकर selector switch में टू में कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं selector switch में हमारा स्पीड connection भी हो चुका है और यहाँ पर हमारा neutral connection भी हो चुका है। selector switch का connection यहाँ पर कंप्लीट होता है। सबसे पहले fan motor में हम कैपेसिटर से स्टार्टिंग वायर को कनेक्ट कर लेते हैं। जो ग्रे वाला वायर होने वाला है वह स्टार्टिंग होने वाला है, तो इसे ले जाकर हमें कैपेसिटर में यहाँ पर एफ में कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं हमने फैन का जो स्टार्टिंग होने वाला है उसे यहाँ पर कैपेसिटर में कनेक्ट कर दिया है। अब हमें फैन में यहाँ पर फेज देना है, कॉमन में फेज कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कॉमन से ही यहाँ पे एक कनेक्टर से हमें एक वायर कनेक्ट करना होगा और इसे ले जाकर हमें fan motor में कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर selector switch के ज़रिए neutral आएगा और यहाँ पर कैपेसिटर के ज़रिए फेज़ आने वाला है और स्टार्टिंग के वायर को हमने फैन से कनेक्ट कर दिया है। तो आप पहले fan motor में भी चेक कर ले और यहाँ पर सेलेक्टर पे भी चेक कर ले कौन सा आपका मिड है, कौन सा हाई है और कौन सा लो होने वाला है। और duel capacitor में आप यहाँ पर देख सकते हैं डबल कैपेसिटर है fifty by five, that means 50 का जो होने वाला है वो compressor के लिए होने वाला है और 5 का जो होने वाला है वो fan motor के लिए होने वाला है। जब आप इसे इस तरह से स्टार्ट करेंगे तो fan motor के जो एम्पियर होने वाले हैं वह 0.3 या 0.4 होने वाले हैं और जो compressor के एम्पियर होने वाले हैं वह अप्रोक्स 5 या 6 होने वाले हैं। ये इनकी कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करता है कितने लोड के हिसाब से आपने कनेक्ट किया है। सो आई होप आपको क्लियर हुआ हो window AC psc connection किस तरह किया जाता है, fan motor में स्पीड वायर का connection किस तरह किया जाता है, duel capacitor connection किस तरह किया जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें, कोई डाउट हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछें, हम पूरी कोशिश करें उसका जवाब दे सके। और कोई स्पेशल टॉपिक हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं, हम पूरी कोशिश करें उसके ऊपर भी वीडियो बना सके। सो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फ्रेंड्स।